नमस्कार, मेरा नाम है ऋषभ और आप देख रहे हैं Techno Vlogy. 1 जून 2021 से गूगल अपने google photos में जो free backup का जो ऑप्शन था वो बंद करने वाला है। google photos में पहले आपको एक फीचर मिलता था जिसमें आप हाई क्वालिटी में अनलिमिटेड फोटोज स्टोर कर सकते थे गूगल के क्लाउड के ऊपर। मैंने पिछली वीडियो में भी आपको बताया था कि गूगल ये फीचर बंद करने वाला है, लेकिन सिर्फ ये फीचर बंद नहीं होने वाला है, इससे कहीं ज्यादा बड़ी समस्या हमारे सामने खड़ी होने वाली है। पंद्रह जीबी का स्टोरेज आपको गूगल फ्री देता है। अब आप हाई क्वालिटी पे फोटोज डालोगे तो वो पंद्रह जीबी में भरती जाएंगी। अब एक दिन ऐसा जरूर आएगा कि पंद्रह जीबी आपका भर जाएगा, या फिर आप में से कुछ लोगों का ऑलरेडी पंद्रह जीबी डाटा भरा हुआ है, जैसे मुझे। मैंने एक ट्रिक यूज करके गूगल का सौ जीबी डाटा फ्री पाया था एक साल के लिए, यानी मेरे पास टोटल एक सौ पंद्रह जीबी डाटा है गूगल क्लाउड में। अब उसमें से सत्तावन जीबी भर चुका है। अब आप सोच रहे हैं कि क्या कुछ हो सकता है, मैं बताता हूं। जब मेरा ये सौ जीबी वाला प्लान खत्म हो जाएगा तो वो जो डाटा है वो सत्तावन जीबी का है। मुझे मिला कितना हुआ है फिर पंद्रह जीबी। एक्चुअली जब वो खत्म हो जाएगा सत्तावन जीबी मेरे अकाउंट में पड़ा है और पंद्रह जीबी मुझे मिला हुआ है। आपका अगर पंद्रह जीबी से ऊपर भी क्रॉस करता है तो आपका ईमेल आना और जाना बंद हो जाएगा। आप ईमेल यूज नहीं कर पाओगे, आप गूगल ड्राइव यूज नहीं कर पाओगे, आप गूगल की ऐसी कोई भी चीज यूज नहीं कर पाओगे जहां पर आपको डाटा स्टोर करना पड़ता है। आपने गूगल का वही ईमेल बहुत सारी जगह भरा हुआ होगा, अपने बैंक में, अपने अमेजॉन प्राइम पे, नेटफ्लिक्स पे, या फिर जहां चाहे जहां से आपको एक ओटीपी आता है। बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिन्होंने फोन की जगह अपना ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, वहां पर ओटीपी जाता है, तो अब वो ओटीपी नहीं आएगा। और अगर वो ओटीपी नहीं गया तो आप समझ सकते हैं कि आपको कितनी बड़ी समस्या का सामना करना पड़ सकता है। तो ये बहुत बड़ी समस्या हमारे सामने खड़ी होने वाली है। गूगल ने जब ये फीचर लॉन्च किया था पांच साल पहले 2015 में, तो कहा था कि ये आप लाइफ टाइम फ्री मेमोरीज हैं, आप जिंदगी भर चाहे उतना इसको यूज कर सकते हैं। लेकिन पांच साल बाद गूगल का ये नोटिफिकेशन आता है कि google photos पे एक बिलियन यूजर्स हैं जो 28 बिलियन फोटोज हर हफ्ते स्टोर करते हैं। ताकि आप ऐसे ही फोटो स्टोर करते रहें, हमें चेंजेस करने होंगे। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम जो पंद्रह जीबी डाटा भर गया उसके पैसे लेंगे, एक सौ तीस रुपया महीना। ये अच्छा है भाई साहब, पहले तो आपको फ्री की आदत डलवाते हैं, फिर पांच साल बाद अच्छा खासा बिजनेस मॉड्यूल तैयार हो गया। आप सोच सकते हैं कि एक बिलियन यूजर्स हैं, सबका किसी ना किसी टाइम पे पंद्रह जीबी डाटा भरेगा। अगर आप कंटिन्यूअस बैकअप कर रहे हैं तो एक बिलियन यूजर्स, एक सौ तीस रुपया महीना, कितना बड़ा बिजनेस प्लान है।
दोस्तों, इसके सॉल्यूशन क्या है? इसका बेसिकली तो कोई सॉल्यूशन नहीं है, यही सॉल्यूशन है कि आपको एक सौ तीस रुपया महीना देना होगा ताकि आप वो ईमेल यूज़ कर पाएँ, ओ टी पीज़ वगैरह ईमेल आने या जाने में आपको दिक्कत ना हो, या फिर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं यार ईमेल, आपका ईमेल रुक जाएगा। का एक सिंपल सा सुझाव है कि आप अपना जो डाटा है वो गूगल से निकाल सकते हैं। इस जिप फाइल में ट्रांसफ़र होकर आपका जो डाटा है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। गूगल पे आपने जितना भी डाटा अपलोड किया हुआ है और उसे अपने कंप्यूटर में सेव कर लें। ये सबसे बेस्ट आइडिया है। क्लाउड सर्विसेज पे अभी भरोसा करना ठीक नहीं है, क्योंकि जैसा गूगल ने किया है, गूगल कितनी बड़ी कंपनी है, विश्वासजनक कंपनी है, अगर ये कंपनी ऐसा कर सकती है तो भरोसा तो किसका करना। तो आप अपने पीसी पे स्टोर कर लें, सबसे सेफ तरीका मैं यही सुझाव दूंगा आपको। और अपना जो गूगल अकाउंट है वो खाली कर लें ताकि जो ईमेल्स वगैरह हैं या बाकी सर्विसेज हैं वो यूज़ कर पाएँ। अभी आपके पास सात आठ महीने हैं तो आप आराम से सोच सकते हैं कि आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रही होगी। मैं ऐसी और वीडियोस आपके लिए डेली बनाना चाहता हूँ, तो उसके मोटिव तो उसके मोटिवेशन के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं एक साल से ऐसी वीडियोस बना रहा हूँ जो लोगों के काम आए, but still algo YouTube algorithm is not helping me. तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then bye bye.